बाबा नीम करोरी सुभावगत कैसे थी? नमस्कार, मैं बिरोध शुक्ल, हापको सुना रहा हूँ बाबा नीम करोरी की अधभुद गाताएं, अधभुद गाताओं की सरंखलामा आज एक बहुत महत्पून प्रशन, कि बापा नीप कर रही है नहीं महराजी का सुभाव कैसा था तो पूछते ना मैंने सोचा कि उनके सुभाव के बारे में आज मैं बताने का प्रियास करूँ हाला कि उनके बारे में कौन क्या बता सकता है गुरु और भक्त गुरु और सिस ये रिस्ते तब भी थे सदियों पहले थे आज भी है और आज के गुरु और सिस के अगर रिस्ते देखें तो बड़ी नाम चीन नाम आते हैं और भक्त गुरु और भक्त में मिलने में बड़ा फासला होता मैं किसी एक का नाम नहीं लेना चाहता भक्त अगर मिलना चाहता है शिष्ट से अगर मिलना चाहता है तो बड़ी देखकत होती है समय नहीं है या उनिक साब आज गुरु पुडमा है और कुछ लोग गुरु मंत्र लेना चाहते है क्या होता है पंडाल में बड़ी बड़ी लोग बहुत लोग बैठे होते हैं और वो सीदा सीदा बहीं से अपने मंच से बता देते हैं जब क्या होता है कि गुरुमंतर जब दिया जाता है बात आकई है तो इसलिए बता रहा हूं तो कान में दिये जाता है और कान अगर मुख के पास लाने के लिए गुरु के मुख के पास कान लाने में निकटता होगी लेकिन आज कल ऐसा बहुत कम लोगों के बीच में होता है आखिर बाबा नीम करोरी अपने भक्तों से अपने सिस्ष्यों से संबंद कैसे रख पाते थे तो आज मैं बताना चाहता हूं कि बाबा नीम करोरी के भक्त हमेशा बड़े नजदीक से मिल सकते थे मिलते थे आप घर में बेट गई आप चार पाई पर बेट गई आप तखत है तकत पर बैठ गई आप अपने आश्रम में हैं तो भावी आप जैसे लोगों के बीच में थे मैंने आभा मातुर प्रदीमातुर और कई लोगों कपूर साब का लखनुव में इंटरिवू लिया था जिन सबने ये बताया था कि बिलकुल बाल सका से लगते थे क्योंकि कपूर साब मादमिक सिच्छा परसद की क्लास ही ले रहे थे आठ में और दस में के लगबग थे तो महराजी उनका हाथ पकड़ लेते थे और चले जाते थे अब हमाथोर ने बताया था कि महराजी बैठे हुए और हम लोग तखत के नीचे खेल लें बाते हैं ऐसे बहुत सारे उधारण है तो महराजी के बीच में गुर और उसे से ऐसे रहते थे जैसे एक ही बाग के या एक ही प्रच के दो फूल है बक्तों को पूरी चूट होती थी पैर चूलिये गले भी लग गए बक्त को कुछ कहना है तो अपनी बात कह सकते हैं और बात अगर बक्त ने कही है और महराजी ने नहीं सुनी है तो रूटने का भी पूरा मौका होता था और अगर महराजी ने कोई बात कही बक्त ने अपन भग्त जिद भी कर सकता था यह मैं सुभावववत बाता बता रहूं मैं आपको बहस हो सकती थी आप रूट सकते थे आप अपनी जिद कर सकते थे और यहां तक कि अगर महराजी की कोई बुरा ही करनी है सामने करते हैं महराजी क्या करते थे रूटने मनाने चोड़ी चोड़ी बातों कि ऐसी व्याख्या करते थे या ऐसे बात करते थे जैसे कभी मालू में ही नहीं पड़ा कि हनुमान जी अपने बीच में है देव पुरस अपने बीच में है एक महान पुरस यूग पुरस हमारे बीच में है नह तो उसमें होता क्या था उनका सुभाव था कि वो समायोजित हो जाते थे अब आप की सोच रहे होंगे ये सब बात है ऐसे ही बता दी मैं आपको कुछ उधारत मैंने केकेस सहा के कई संधर्व आपको सुनाए है केकेसा महराजी के अनन्य भक्तों में रहे महराजी के ट्रांसलेटर कहे जाते थे विदेशी जो भक्त आते थे तो वो अंग्रीजी में कहते थे यह translate करके महाराजी को समझाते थे महाराजी हिंदी में कहते थे वो अनुपाद को बहुत अच्छे लेकक बलके ये कहूं कि पूर्ट समर्पित थे महाराजी लिए और होता क्या है जब कोई पूर्ण समर्पित हो जिनके प्रत्र प्रत्र और उनसे कोई निवेदन करे और वो माने नहीं तो क्या होता है तो रूठने मनाने का चकर चल जाता है एक बार केके शाह्र ने ये का कि महराजी हमारे घर पर पदारू महराजी ने कोई उत्तर नहीं दिया केकेस आनद डोबारा कहा, कि महाराजी घर पे आओ, और महाराजी ने सुना अनुसुना कर दिन, ते बारा फिर कहा उनोंने, कि महाराजी आपको घर आना है, महाराजी मुश्कर आये, जवाब नहीं दिया, केकेसा को गुस्सा आगया, आएगा ना, बार बार निविदन कर रहे महराजी लिफटीं के रहे केके सहा आसरम से उठे और अपने घर चले गए हम नहीं देन चलो ठीक हमारी बात नहीं हम पूरा इनकी सेबा कर रहे निश्यल वाहसूर लगे है अपने समद्पित के वर महराजी अमारी घर नहीं आएगे बइसे चाहाँ जब चाहाँ आदमी लिवाजा जाता है केके साह नाराज होए और केके साह यहां तक नाराज होए कि इन्हें जरूवत होए तो हमाई पास आए समझ रहे हो क्या कह रहे हैं अगर इन्हें हमाई जरुवत हो तो ये मेरे पास आए और अपने घर रूट के बैठ इधर महराजी अनने भक्त हैं महराजी को भी लगा लेकिन महराजी न गए और नहीं उनसे कोई ख़वाई कि ये चलता रहा कुछ दिन बीचते हैं इसके बाद महराजी का एक प्रोग्राम मनता है नैनी ताल का कैची धाम में थे नैनी ताल नैनी ताल आना जाना रहता था तो उन्होंने ख़वर विजबादी कि हम नैनी ताल में इनके हम मिलेंगे जिस वक्त के आ जाना था और जो भक्त हमसे मिलना चाहें बहां आ जाएं महराजी वहां गए और आपको बताना है कि वो घर केकेशा के घर के थोड़े नजदी की था केकेशा को ख़वर मिली कि महराजी आये हुए है केकेशा कुछ काम करने के लिए बाहर जाना चाहते थे बजार जार का घर में कहीं केकेशा निकले ही नहीं है इदर आमने घर में बैठे रहे अब इधर महराजी ने देखा क केके नहीं आया किलास कहते थे किलास क्या कहते थे किलास अब कीके शाइ अपने घर पर बैठे हैं और वो भी भुग दुक्ख लिए बैठे है लेकिन एक बात थी ना उनको लगता था कि महराजी को हमारे आना चाहिए और महराजी इनको जाना चाहिए आपका क्या आपकी राए है कुछ आपकी राए चलो जो हो देखना लेकिन हुआ क्या के के सहा अपने घर बैठे संद्या का समय हो गया है और उस बेला में महाराजी की आवाज सुनती है के लाज के लोज अब इस तरह से जब आवाज दर्वाजे पर यह देता ह के के सहा एकदम चत्वे बैठे परबड़ा के आते हैं और देखते हैं महाराजी दर्वाजे खड़े हैं महाराजी की चरणों में गिर जाते हैं भक्त की लाज रखने के लिए भगवान घर पर आने तो देखिए जिद की न रूठे मैं आपको यह बता रहा हूँ कि रूठ तर्मां मेरे संग्यान में आ रही है याद आरी तो तुम्हें आपको बता रहा हूँ माहाराजी बैठते हैं बही आसपास मुकुंधा के तें मुकुंधा प्रकाषए जोसी करा उनने एक बुस्तग लिखी होई है उसमें बड़ी सारी कथायं महाराजी के दिए तो मुकुंधा साथ में होते हैं एक दिन नेनीताल में ही इक भक्त कहा recommends और महराज जी न बहार ही कह दिया अरे मुकंदा तू महां बैठ और वो बहार बैठ गए अब जो साथ में उसी कमरे में बैठता हो महराज जी के लिए आया हुआ नास्ता उसी में से नास्ता खाने को मिलता हो सब चीजें भई मिलेगी ना और पंका चलना तो भई हवा भी लेगी है ना और आज बाहर बैठा गया है मुकंदा को लगा कि यार मेरी तो बेज़ती होई हैं अब वो बैठे है महराज जी को चाय नास्ता आया इसके बाद उन्हें बेजा गया होता ना घर में कोई आया है और आने के साथ जो आया उसको भी किया जाता वो बहाँ बैठे थे उन्हें चाय नास्ता नहीं किया फिर महराज जीन जाना कि आज तो मुकंदा नाराज हो लिए उन्हें आवाज लगाई और प्रिकास्चन जी अपना मौ ऐसे किये बैठे थे आईसे उन्हें कर लिया कानों में वाज आ जा रही है और नहीं सुन झाए थोड़ी दिर बाद फिर महराज जी ने का मुकंदा अब मुकंदा जी वह है अपने चुप चाप है क्या होता है महराज जी उठते हैं और आधी रस्ते मा आते आधिरस्तiji बीच माहीं दरवाजी को बूदें आधर आजा यहा है यहां बैठा के और चैथ नठीड़े हों महीं भैके यह न महाराजजी भैट्छे रहते इंवर एक अपने हैं मुकंदा नाराज है माराजी कि खी रहे हैं ठीके न और भक्त होगी Kohagat Chmaji रहीं लेकिन प्रकाश्चन जोसी अपने यूधन जब पाइसे जाने का समय होता है माराजी मुकंदा के पास दो आम अपने कमल मैं से निकाल के देते और चैसे ही देखते हैं मुकंदा आंखों से आसुआ जाते हैं क्योंकि इतने बाहर बुलाया और हम गए नहीं तो फिर बाहर आके ढाटा नहीं क्या किया आम दिये और खाली उन्होंने अपनी पुस्तक में और एक चीज बताओ मैं बहुत सारी घटनाएं आती हैं मुझे या किया था तर हमिने बताया था उन्होंने भी ट्रादी ऑस्ता नेवात एक मताती हैं जोसी साशाथ उनके साथ उनका ऑगा मित्र था जो महराजी का भगत्त था वह इसने भोजाण नहीं एक झाट मता जिसने म है absolutely नहीं किया मैं अगर आई आई थी देर रात जब आए थे तब महराजी क्या हुआ था महराजी देर रात लगा दी कि इसने खाना नहीं खाया महराजी ने कई वर खबर भिजबाई थी और रब्बु दादा ने कहा था कि जब हम उस दिन आए तो भूजनाले यानि हनुमान गड़ी में जब पहुंचे कुछ नहीं था समाप्त था तो उस दिन आलू या जैसे भी करके जो भूजन बनाया था कहते हैं मुझा आज भी स्वाद याद है हम महराजी से नाराज हुए और आप कहते हैं कि जब कभी कोई भूजन की बात आती तो मना नहीं करता हूँ मुझे याद आ जाता कि मैं महरा जी ऐसे थे उनका ऐसा सुवाव था जहां जो जैसे मिलता था उन्हीं मैं समायत होके भगवान पर ऐसे हुटे ना उन्हीं के साथ उन्हीं परस्तितियों में और ऐसे बन जाते थे जिससे भगत को कभी कष्ट नहों बल्द चुपके से किरभा बरसा दे तो आप भी तयार संजु भाईी आ है कि मैं सुन्दर कान पड़ता हूं तो बढ़ोगो आना पड़ता है मैं बढोडा करते हैं तो बहां परता हो हवा नहीं कोई नहों लगता है एकड़म हवा तेजी से परदा उड़ता है यह कुछ ऐसा लगता है कि यहां कोई आया है और बो कहते हैं कि बढ़ा हुआ थे मैंने पूचा यह बढ़ा कौन है अपने बाबा बाबा नीम करो ली देखिए कितना इसने है मैं मिला हूँ इन भक्तों से इसलिए मैं इनकी बातें बताता हूँ चलिए फिर मिलते हैं कि ऐसी